आप बना रहे हो आम का अचार और आप कोई मसाला डालना भूल गए हो तो आज मेरे साथ यही हुआ है। मैं हल्दी डालना भूल गई थी और सोच रही थी इसमें थोड़ा सा भी अलग सा कलर क्यों नहीं आ रहा है और बाद में मेरे को याद आया कि मैंने तो हल्दी नहीं डाली थी इसलिए कलर नहीं आया है। तो चलिए आज बनाते हैं आम का अचार। सीजन का पहला आम का अचार मैं बना रही हूँ। गुठलियाँ बहुत ही कम पड़ी हैं अभी, पर अच्छा आम का अचार बन के यहाँ पर तैयार हुआ है। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले पैन में डाला है यहाँ पर खड़ा धनिया, इसको हल्का सा भून लेंगे। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा मैंने डाला है जीरा जीरा थोड़ा सा कम डाला है धनिया से। उसके बाद यहाँ पर मैंने खड़ा सौंफ भी डाल दिया है। इन सबको अच्छे से भून लेंगे। मेथी दाना भी डाल दिया है। मेथी दाना पहले इसलिए नहीं डाला कि वो जल जाए तो कड़वापन ज़्यादा देता है। कलौंजी भी डाल दी है और इन सबको अच्छे से भून लेंगे। और इसी में मैं अब डालूँगी यहाँ पर खड़ी लाल मिर्चियाँ। तो यहाँ पर मैंने घर पे ही सुखाई थी, वही खड़ी लाल मिर्चियाँ यहाँ पर यूज कर ली हैं। तो इन खड़ी लाल मिर्चियों को हम थोड़ा सा यहाँ पर भून लेंगे तो अच्छे से पीस जाती है। और राई को भी हल्का सा मैंने यहाँ पर फ्राई कर लिया था और उसके बाद यहाँ पर दरदरा राई का भी पेस्ट
पीस के बना लिया है पाउडर। दरदरा पाउडर मैंने बनाया और सबको अब यहाँ पर इस आम में डालेंगे। इन आमों को मैंने एक दिन पहले पानी में भिगो लिया था, फिर दूसरे दिन उसके बाद अच्छे से धो के सुखा लिया था और बिना मैंने हल्दी लगाए, नमक लगाए इनको सुखाया है और काफ़ी अच्छा यहाँ पर अचार बन के इस तरह भी तैयार होता है। तो उसके बाद यहाँ पर खड़े मसाले भी मैंने डाल दिए हैं, जो है यहाँ पर सौंफ है, कलौंजी है और थोड़ा सा यहाँ पर मेथी दाना है, इन सबको मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर तेल गरम कर लिया था, उसके बाद यहाँ पर उसको भी मिक्स कर लिया है सरसों का। और तेल डालने के बाद सबको मिक्स कर लेंगे। और मैं कुछ चीज़ भूल रही हूँ, हाँ यहाँ पर मैं नमक भूल रही हूँ, उसको भी ऐड कर लेते हैं। और ये पहले से बचा हुआ थोड़ा सा मसाला था, इसमें मैंने पीली सरसों पीसी थी तो मैंने सोचा इसी में डाल देती हूँ क्योंकि ये भी काम आ जाएगा, ऐसे ही डब्बे पर रखा हुआ है, ये सब काम आ जाएगा। तो इन सबको कर लेंगे मिक्स। और यहाँ पर मैंने नमक भी ऐड कर दिया है, जिससे कि अच्छे से थोड़ा सा मैंने नमक थोड़ा तेज़ ही रखा है इस बार, क्योंकि नमक से ना ख़राब भी नहीं होता अचार, नमक थोड़ा तेज़ होने से, पर बहुत तेज़ी मत कीजिए फिर अचार खाया नहीं जाता। तो उसके बाद मुझे भी लग रहा था मसाला तो मैं मिक्स कर रही हूँ, पर मैंने क्या नहीं डाला है। उसके बाद मुझे याद आया कि मैंने तो इसमें हल्दी डाली नहीं, थोड़ा सा कलर के लिए हल्दी तो डालनी पड़ती है। जब सबको मिक्स किया तो तब भी मेरे को लग रहा था इसमें मसाला क्या कम है। तो फिर उसके बाद मैंने जब सब मिक्स किया तो देखा कि इसमें कलर ही नहीं आ रहा है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर हल्दी थोड़ी सी ऐड करी, दो ही चम्मच, हल्का सा, ज़्यादा हल्दी ऐड नहीं करी, बल हल्का सा ही ऐड करा है। तो यहाँ पर कर लेते हैं हल्दी ऐड। उसके बाद हमारा अचार यहाँ पर परफेक्ट रेडी हो चुका है। सब कुछ मिक्स कर लेते हैं। एक बार कैमरा थोड़ा सा उधर रख के, हाथ में कैमरा होता है तो अच्छे से मिक्स भी नहीं हो पाता।
तो देखिए यहाँ पर मैं हल्दी ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने छोटी चम्मच से हल्दी लिया था, बस दो चम्मच, और इन सबको मिक्स कर लिया। और हल्दी डालते देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। उससे पहले लग रहा था कुछ तो मिक्स मतलब मिस है, मैं क्या नहीं डाली हूँ, भूल चुकी थी। तो ये देखिए मेरा अचार बन के यहाँ पर रेडी हो चुका है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।